Welcome back to my channel. तो आज की जो वीडियो है वो एक अपडेट वीडियो होने वाली है मेरे वोक्सवैगन वेंटो के एक्सीडेंट के बारे में। तो जिन लोगों को नहीं पता, मेरा वोक्सवैगन वेंटो का तीन महीने पहले अप्रॉक्स एक टी बोन एक्सीडेंट हुआ था स्विफ्ट डिज़ायर के साथ, जिसमें डिज़ायर ने मेरी लेफ़्ट साइड बैक डोर पे मारा था और उसके बारे में मैंने एक वीडियो भी बनाई थी डिटेल्ड। अगर आपको चेकआउट करनी हो तो वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख सकते हो और क्लैरिटी के लिए। और आज उसी के बारे में एक अपडेट है। काफ़ी लेट है, मैं मानता हूँ, किसी ना किसी रीज़न से वो डीले होते जा रहा था, लेकिन अब ये वीडियो फाइनली आ रही है। तो अब बात करते हैं सबसे पहले कि गाड़ी में हुआ क्या क्या और उसकी कॉस्ट क्या आई। तो उसके लिए मेरे पास बिल भी है ताकि मैं आपको बिल, बिल के साथ प्रूफ दे पाऊँ। तो सबसे पहली चीज़ जो हुई वो थी रियर बम्पर में पेंट हुआ था बम्पर पैनल पे, और उसकी कॉस्ट आई eight thousand three hundred forty five rupees. फिर हुआ था रियर डोर पैनल पे पेंट, उसकी कॉस्ट आई seven thousand seven hundred fifty nine rupees. उसके बाद हुआ था paint in rear quarter panel outer, मतलब रियर क्वार्टर में पेंट हुआ था, उसकी कॉस्ट आई eight thousand seven hundred seventy five rupees. और फिर उसके बाद ये थे denting charges one thousand rupees, क्योंकि गाड़ी पे अगर आप वीडियो पे देखोगे तो ज़्यादा डेंट कुछ लगे नहीं थे, बस मेन पेंट हुआ है। अब बात करते हैं जो कवर चार्जेस थे वो थे three thousand seven hundred eleven. तो टोटल जो बिल आया वो था twenty nine thousand six hundred fifty four rupees का, जो मेरे हिसाब से रीजनेबल है कंसिडरिंग जिस अमाउंट का वो डैमेज मुझे दिख रहा था। तो और सारा जो है इंश्योरेंस में इंश्योर्ड था, मतलब मेरे को कोई दिक्कत नहीं इंश्योरेंस क्लेम करने में। जो मेरे को कॉस्ट देनी पड़ी मतलब वो थी सिर्फ ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ की। तो मैं इस चीज़ में मैं, मेरे से कोई इशू नहीं हुआ, मुझे कोई मेरे को इशू नहीं हुआ ये इंश्योरेंस विड्रॉ करने में, तो ये तो सही था पार्ट। और बाकी काफ़ी लोगों ने जो मैंने हॉर्न अपग्रेड करवाया था साथ में, उसका भी बिल मांगा था, तो वो उसका बिल ये रहा। तो उसमें मैंने जो डिमांडेड रिपेयर था उसमें मैंने बोला था कि चेक फ्रंट साइड नॉइस, जो मेरे को थोड़ा सा लग रहा था सस्पेंशन में आवाज़ आ रही थी, उसका कुछ नहीं था। ब्रेक्स का मैंने चेक करवाया था कि पैड्स वैड्स जो हैं और जो पैड्स और ये सब घिस तो नहीं गए। और दूसरा था एडिशनल हॉर्न फिक्सअप, ये मैंने मतलब हॉर्न जो लगवाया था। तो अब बात करें इसकी, तो इसकी मुझे कॉस्ट जो पड़ी थी वो थी ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़, जैसे कि मैंने आपको कमेंट्स में बताया था, इतने का ही मुझे ये पड़ा था, जो कि बहुत रीजनेबल है कंसिडरिंग क्या इफेक्ट होता है इसका। मैंने हॉर्न पे भी वीडियो बना रखी है डेडिकेटेड, अगर आपको देखनी हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत ही इफेक्टिव चीज़ है और बहुत ही वैल्यू फॉर मनी चीज़ है, और मेरे को मेरे हिसाब से ये हर किसी को करवानी चाहिए जिनके पास वोक्सवैगन की कार है। बाकी अब बात करते हैं सर्विस एक्सपीरियंस के बारे में। तो मेरा तो काफ़ी लोगों को जैसे पता होगा कि वोक्सवैगन की काफ़ी हॉरर स्टोरीज है कि सर्विस एक्सपीरियंस जो है वो बहुत बुरा रहता है लोगों का उनके साथ। तो आज मैं अपना भी बताना चाहूँगा, काफ़ी लोगों का जो डाउट होता है वो क्लियर होगा इससे। मेरा जो सर्विस एक्सपीरियंस था वो बिल्कुल स्मूथ रहा।
उनको मैंने जब गाड़ी दिखाई, उन्होंने एस्टिमेटेड मुझे ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड ही बताया था और बिल भी ऑलमोस्ट उतना ही आया थर्टी थाउज़ेंड मैंने जब फ़ोटोज़ में दिखाई थी, उसके बाद जब मैंने उनको गाड़ी दी थी तो उन्होंने बोला था कि एक हफ़्ता लगेगा गाड़ी को ठीक होने में। संडे को मैंने दी थी, उन्होंने बोला था संडे को मिल जाएगी। और एग्जैक्टली उसी टाइम पे मिली संडे को ही। मतलब बिल्कुल स्मूथ रहा, ऐसा नहीं कि उन्होंने गाड़ी लटका दी और सब सारा वो मेरे को गाइड कर रहे थे। रोज़ मैं उनसे पूछ रहा था इंक्वायरी कर रहा था कि क्या अपडेट है, क्या अपडेट है, और उन्होंने मेरे को अपडेट देते रहे। और गाड़ी लेने के बाद मैंने सारी गाड़ी चेक करी थी कि कहीं कुछ उन्होंने स्क्रैच वो बाहर से तो नहीं लगा, क्योंकि मैंने देने से पहले भी चेक किया था और कोई स्क्रैच नहीं था, गाड़ी बिल्कुल सही थी। तो ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि सब कुछ सही रहा और सर्विस experience ए वन था। उन्होंने मुझसे रेटिंग भी मांगी तो मैंने वो फाइव स्टार ही दिए थे, बेस्ट लगी मेरे को सर्विस इनकी, कोई दिक्कत नहीं आई। अभी तक मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई है, क्योंकि इससे पहले मैं स्कोडा भी थी, स्कोडा में भी कभी कोई दिक्कत आई नहीं, ये भी बहुत स्मूथ रहा। तो मेरे हिसाब से तो सर्विस अब वोक्सवैगन काफ़ी इंप्रूव कर रहा है, अब पहले से ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है। और जो जिन लोगों को थोड़ा वोक्सवैगन की सर्विस से डर लगता है उनको मेरे हिसाब से डर नहीं लगना चाहिए, अब सब ठीक है। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना ताकि जो पोटेंशियल बायर्स हैं उनका डाउट भी क्लियर हो। तो ये तो बात होगी सर्विस experience की। अब बात करते हैं कि इनकी जो फिट एंड फिनिश मतलब क्वालिटी थी काम की वो कैसी थी, मतलब पेंट मैच कर रहा था या नहीं। तो उसके लिए मैं आपको बाहर चल के दिखाता हूँ क्या क्या गाड़ी में हुआ। तो चलिए अब बाहर चलते हैं।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर अगर आप वो वीडियो देखोगे तो यहाँ पर मेरी जो डोर था वो थोड़ा सा अंदर चले गया था, इधर सारे स्क्रैच थे और ये पोर्शन थोड़ा सा दब गया था अंदर की तरफ और बम्पर पे भी थोड़े स्क्रैचेस आ गए थे। ये पूरा एरिया जो था सारा डैमेज था। तो ये सारा, ये डोर, ये ये रियर क्वार्टर और मेरा बम्पर, ये सारा कुछ पेंट हुआ। और जो पेंट की यूनिफॉर्मिटी थी मैंने सारी चेक करी और बिल्कुल सही थी। और अगर आप पेंट देखोगे, मैं जूम करके भी दिखाऊं तो बिल्कुल जो इसकी फिनिशिंग है बिल्कुल सही थी, कुछ हेजीनेस नहीं थी, ना ही कोई ग्रेन्स थे पेंट में, बिल्कुल सही फिनिशिंग थी, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। क्योंकि मेरे को यही डर था कि फिनिशिंग अच्छी होनी चाहिए, जो कंपनी से आती है, कंपनी मतलब पहले से ही जो आती है वो होनी चाहिए थी, और वही रही। बहुत अच्छी पेंट क्वालिटी थी और मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई, ना ही कोई हेजीनेस लगी, सारा शाइन वाइन वही मेंटेन था और ऐसा नहीं लग रहा था, मतलब यूनिफॉर्म था वो गाड़ी के पेंट के हिसाब से भी। तो मेरे हिसाब से तो मेरा experience वोक्सवैगन के साथ बहुत अच्छा रहा। और मैं यही बोलना चाहूँगा कि जो जो पोटेंशियल बायर्स हैं वो इसे सर्विस experience के लिए नहीं रिजेक्ट करें। और मेरी यही आज वो आपको अपडेट देना था मेरे को। होपफुली थोड़ा लेट आया उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन होपफुली आपके काफ़ी डाउट्स क्लियर हुए होंगे कि इनका सर्विस experience क्या होता है और कॉस्ट भी आपको पता चली होगी कि ऐसा कोई एक्सीडेंट होता है तो उसमें क्या कॉस्ट आ सकती है। तो अभी के लिए बाय। और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें, वीडियो पसंद आई तो लाइक करना। अभी के लिए बाय।